आज हम बनाने जा रहे हैं सेंड्वीच टोकले इसके लिए मैंने पाने बॉइल चड़ा दिया है स्टीमर में प्लेट में ग्रीस कर लिया है दोसे का बेटर है इसमें थोड़ा नमक मिला दिया है टू टेस्ट वन पार्ट इसमें निकाल लूँगी त्री पार्ट होंगे त्री पार्ट जितना इसी में रखेंगे बेटर को और वन पार्ट इस दूसे बावल में ट्रांसपर कर लिया है अब बेटर में इनो में ला लेती हूं वन डाइरेक्शन में अच्छे से मिक्स कर लेंगे वन पार्ट जैसा प्लेट में डाल के टैप कर लेता है अच्छे से फैला दिया है पतली से लिए इस्टीमर में भी पानी बॉइल हो गया है इसमें रख देते हैं और धक्कन लगा देते हैं अब प्लेट को बहार निकालेंगे जो वन पार्ट रखा था इसमें भी इन और मिला के वन डारेक्शन में अच्छे से मिला लेते हैं थोड़े से चॉप किये वे बारिक टेमेटो ग्रीन चटनी कैबेज बारिक चॉप की हुई आप कोई भी वेजीटेबल ले सकते हैं अपने पसंद से राइड केपसी कम ग्रीन केपसी कम और ग्रीन चिली अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अच्छे से मिक्स कर लेते हैं थोड़े से चटनी और डाल देते हों कॉरियंडर की चटनी है ग्रीन चेली और कॉरियंडर अब प्लेट में अच्छे से पहला देंगे कोई भी पार्ट वाइट नहीं रहना चाहिए सब जगे अच्छे से चमच की हेल्फ से फैला देंगे टैप किया देखिए फैल गया अच्छे से अब इसको वापिस स्टीमर में स्टीम होने के लिए रख देते हैं और धक्कन लगा देते हैं 3 मिट तक स्टीम होने देते हैं हाई फ्लेम में स्टीम हो गया है इसको निकाल लेते हैं बहर अच्छे से साधानी से निकाले क्योंकि स्टीम हाथ में भी लगने का रह सकता है फ्लेम को स्लोग कर दे या बंद कर दे जो बाकी हिसा रहा हुआ है उसको अच्छे से डाल के तला देते हैं स्टीम कर लिया और इसको ठंडा होने के बाद में आप मैं पीस कर रही हूँ अब कोई भी शेप में इसको कटिंग कर सकते हैं मैं स्क्वेर कट कर रही हूँ आप ट्राइंगल शेप भी कट कर सकते हैं इस पर मैं तड़का लगा देती हूँ तेल और राई करी पत्ता और अच्छे से सब जगे फैला देते हैं नाइप की हेल्फ से या स्पेंचुला की हेल्फ से पीस को निकालेंगे और सर्विंग प्लेट में सर्व करते हैं देखें इसके दिख रहा है ना अच्छा कलरफुल लेयर डम के लिए लेयर बैठी है देखें कहीं पर भी स्प्रेड नहीं हुआ है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है कॉरियंडर लेप से गार्नेशिंग कह देते हैं थोड़ी सी ग्रीन चिली भी डाल देती हूं तो कैसा लगा वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब स्ट्सक्राइब